जो हाई कोट ने आज के आदेश में टिपणी करी है वो बहुत महत्वपूल टिपणी है अभी तक सिर्फ आम आदमी पार्टी और अन्य विपक्षी दल इंडिया गटबंदन के लोग ये बार बार सवाल उठा रहे थे कि ये अरेस्ट गैर कानूनी है ये अरेस्ट गैर लोक मोटिवेटेड है आज हाई कोट ने भी माना है कि ये अरेस्ट गैर लोकतांतरिक हो सकता है आज हाई कोट ने भी माना है कि ये अरेस्ट गैर कानूनी हो सकता है और इसी कारण से हाई कोट ने एडी को नोटिस दिया है और बहुत पश्ट तोर से आप देखेंगे कि पैरा 15 में हाई कोट ने इस मुद्दे को उठाया है इस अरेस्ट की लिगालिटी को क्या ये अरेस्ट पोलिटिकली मोटिवेटेड है क्या ये अरेस्ट इलेक्शन को और डेमोक्राटिक प्रोसेस को अफेक्ट करने की कोशिश कर रहा है तो हम हाई कोट के इस फैसले का स्वागत करत कि दो तारीक तक उनको जवाब देना होगा, दो तारीक के बाद E.D. को समय नहीं मिरेगा और तीन तारीक को ही कोट अपना फाइनल फैसरा सुनाएगा E.D. एक राजनेतिक हथियार है भार्तिय जनता पार्टी कर अगर आप देखिए जो प्रिवेंशन अव मनी लॉंडरिंग आट है, यह किसलिए बना था? यह इसलिए बना था कि इस देश में ड्रग ट्रेडिंग ना हो सके, इस देश में आतंकवाद ना हो सके और उनको रोकने के लिए यह PMLA में इतनी सक्त प्रोविजन्स दी गई थी, लेकिन आज जो PMLA का कानून है, उसे ना काउंटर टेररिजम में यूज किया जाता है, ना ड्रग ट्राफिकिंग रोकने के लिए यूज किया जाता है, उसको सिर्फ और सिर्फ विपक्ष के नेत कि नई जी हम बेल के साथ सहमत हैं, आप दे दो उनको छुटी, तब तक कोट के लिए एक अक्यूज को छुटी देना, एक अक्यूज को राहत देना, PMLA में लगबग संभाव है, तो इसलिए ये साफ है कि कल भी EDA के भारतिये जनता पार्टी के राजनेतिक हत्यार की तरह, फिर से दिली के मुख्यमंत्री अर्विंद केजरिवाल जी के डी कस्टडी मांगेगा, ED कस्टडी नहीं मांगेगा तो CBI कस्टडी मांगेगी, लेकिन हमें इस बात की खुशी है, कि हाई कोट ने इस बात का कोगनिसेंस लिया है, कि अरेस्ट की टाइमिंग एक पुलिटि